हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज की वीडियो हमारी आपके लिए बहुत ही खास है। महादेव के भक्तों के लिए आज की वीडियो बहुत ही खास है। आखिर आपकी कौन सी विशेष इच्छा है जो अचानक से पूरी होने वाली है? ठीक है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, रिलैक्स रहना है। वीडियो को जल्दी से लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना
तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। बहुत ही खास और महत्वपूर्ण वीडियो है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे अप्रैल माह में आपकी कौन सी मनोकामना पूरी होने वाली है, आखिर क्या कह रहे हैं टेरो कार्ड्स आपसे। सबसे पहले तो दोस्तों अप्रैल महीना आखिर आपके लिए कैसा रहेगा ये हम देखेंगे। तो बिल्कुल लोड नहीं लेना है, रिलैक्स रह करके हमारे आज के वीडियो का आपको ध्यान रखना और आज के वीडियो की हम शुरुआत करेंगे। सबसे पहले दो पेड़ आपको दिखाई देंगे, फर्स्ट ग्रीन सेकंड ब्लू। इन दोनों पेड़ में से जो भी आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, जो आपको अच्छा लगे, जो आपको पसंद आ रहा हो, सबसे पहले आप उसे चूज़ कर लीजिए। फिर हम देखेंगे क्या कह रहे हैं टेरो कार्ड्स, क्या लिखा है आपकी किस्मत में और आखिर क्या होने वाला है। तो चलिए सारी बातों को समझेंगे। बहुत ही खास और महत्वपूर्ण वीडियो है, प्लीज़ वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा और समझने की कोशिश भी आप करिएगा। ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। फर्स्ट नंबर की बात कर लेते हैं। जिन्होंने भी फर्स्ट नंबर का पेड़ चूज़ करा है उनके लिए सबसे पहले यही कहना चाहूँगी कि बहुत जल्दी आपके जीवन में बदलाव आने वाला है। अप्रैल महीने में बहुत सारी इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली है, बहुत सारी मनोकामनाएं आपकी पूरी होने वाली है। कुल मिलाकर के काफ़ी अच्छा आपके साथ होने वाला है, लाइफ में काफ़ी अच्छा मोमेंट आपको होने वाली है। लाइफ में काफ़ी हद तक आप आगे बढ़ने वाले हैं। जो स्ट्रगल था आपका वो अब ख़त्म होने वाला है। लाइफ में जो टेंशन्स थी, जो प्रॉब्लम्स थी, वो अब ख़त्म होने वाली हैं। बहुत अच्छा समय चल रहा है, तो बिल्कुल भी लोड नहीं लेना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। खुश रहने की कोशिश करनी है, हमेशा आनंद करने की कोशिश करनी है। हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, ठीक है, जो होगा अच्छे के लिए होगा। इस बात का अगर ध्यान रखोगे तो जीवन में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हमेशा खुश रहें, आनंद करें और हमेशा सबको लेकर के
परेशान हो रहा है, हर जगह से तंगी आ रही है, हर जगह से घबरा रहे हैं, धैर्य और संयम रख रहे हैं, उसके बाद भी लॉस पे लॉस होता जा रहा है, बहुत ज़्यादा आर्थिक संकट गहरा रहा है, समझ में नहीं आ रहा है कि ऐसी कंडीशन तो पहले कभी क्रिएट हुई नहीं, अचानक से ऐसा क्या हुआ है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको परेशान कर रही हैं, तो इनका सबका जवाब हमारे पास है। आखिर हम ऐसी कौन सी गलती कर रहे हैं, आखिर ऐसा क्या हो रहा है जिस वजह से हम परेशान हो रहे हैं, हमें दिक्कत आ रही है।
अचानक से किसी व्यक्ति से आपको कोई खबर मिलेगी या कोई व्यक्ति आपको ऐसा मिलेगा दोस्तों जो आपके विचारों को पॉजिटिव करेगा। अभी आपके साथ जो दिक्कतें हो रही हैं, जो कंडीशन क्रिएट हो रही है, वो नेगेटिविटी की वजह से हो रही है, ठीक है ना। जो नेगेटिविटी आपके माइंड पर छाई हुई है वो आपको कहीं ना कहीं परेशान कर सकती है। तो ये नेगेटिविटी ही है जो आपको दिक्कत दे रही है, तो हमें इन नेगेटिविटी से दूर रहना है। अचानक से किसी व्यक्ति से मिली खबर की वजह से आपके विचार तो देखिए बदलेंगे। जिन बातों के बारे में आप जानकारी प्राप्त करने की इच्छा रख रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि यार इन बातों में इंटरेस्ट आपको आ रहा है, इस वर्क में आपको इंटरेस्ट आ रहा है, इसमें कैसे आगे बढ़े, क्या करें, तो उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन निकालने की आप कोशिश कर रहे हैं उसके मार्ग अब खुलने वाले। काम से रिलेटेड जो नेगेटिविटी आपके माइंड में आ रही है उसे आपको धीरे धीरे कम करनी होगी। आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं, ईश्वर के प्रति आप सोचते नहीं हैं कि जो होगा हो जाएगा। आपको ऐसा लगता है कि लाइफ में हमेशा प्रॉब्लम्स ही चलती रहेगी। ये नेगेटिविटी जो आपको घेर रही है जिस वजह से आप काफ़ी परेशानी महसूस कर रहे हैं। निराशा को ठीक से समझें, उसे दूर करने की कोशिश करें और तेज गति के साथ काम को पूरा करें। काम संबंधित जो नाराजगी है वो बहुत जल्द दूर होगी। अचानक से किसी व्यक्ति की मदद के कारण बहुत बड़ी समस्या हल होगी। पैसों से संबंधित जो चिंता है वो भी बहुत जल्द दूर होगी, लेकिन आपकी ज़रूरतें पूरी होने से नेगेटिविटी नहीं होगी। जैसे जैसे आपकी ज़रूरतें पूरी होगी ना, आपको नेगेटिव फील नहीं होगा। जैसे बड़ी धनराशि को प्राप्त करने की अपेक्षा है तो उसके लिए धीरे धीरे पैसे अभी से जोड़ना आप शुरू कर दें। किसी व्यक्ति की वजह से आप काम को गंभीरता से लेंगे। अपने कार्य क्षेत्र से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए आपके द्वारा मेहनत की जाएगी। जो लोग आपके करीब हैं उनसे प्रेरणा आपको प्राप्त होगी। कठिन कार्य को आप अंजाम तक पहुंचा भी पाएंगे। करियर संबंधित बातों को अपने पक्ष में करने के लिए स्किल्स को और बेहतर बनाने की कोशिश करें। पैसों से संबंधित बहुत बड़ा फायदा भी होगा। चिंता हावी ना होने दें। जिस प्रकार से आपको रास्ते मिल रहे हैं उसी प्रकार से उसे स्वीकार करते हुए मेहनत करें। अभी के समय में आपके द्वारा की गई मेहनत के कारण आर्थिक परिस्थिति में बहुत बड़ा बदलाव देखा जा सकता है। जीवन शैली में भी बदलाव होगा। पुरानी बातों में अटके रहने से आपका नज़रिया नहीं आप बदल पाएंगे और इसी वजह से नई बातों को स्वीकार करने के लिए विचारों में बदलाव जो है आपको स्वीकार करना होगा। तो बहुत जल्द आपके जीवन में अचानक से कोई विशेष इच्छा है जो पूरी होगी, जो काफ़ी टाइम से आप सोच रहे थे कि ये कार्य मेरा हो जाए, ये मनोकामना मेरी पूरी हो जाए। जिस भी मंदिर में जाते थे सिर्फ वही इच्छा, वही मनोकामना मांगते थे, तो टेंशन ना लें, वो इच्छा पूरी होगी, वो मनोकामना पूरी होगी। ईश्वर के प्रति आपकी आस्था, विश्वास जो है वो बढ़ रहा है, तो बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें और जीवन में हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करें। बाकी लाइफ बहुत अच्छी है, तो बिल्कुल भी टेंशन ना लें। आपकी कौन सी विशेष इच्छा है जो बहुत जल्द पूरी होगी। लाइफ आपकी बहुत अच्छी है, टेंशन फ्री आप रहिए, जितना हो सके आप टेंशन फ्री रहें। लोगों के साथ आपको अच्छे से पेश आना है, कि जिससे भी रूडली बिहेवियर नहीं करना है। हमें अपनी गलती का, अपनी किस्मत का जो कहते हैं खामियाजा जो होता है, जो हमें ही भुगतना है, आप किसी और पर उसका ब्लेम डाल रहे हैं, उससे कुछ नहीं होना है। ठीक है, ये हमारी गलती है, हम भुगत रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हमें किसी और पर ब्लेम करके परेशान नहीं होना है। बाकी बहुत अच्छा समय आपकी ज़िंदगी में चल रहा है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, रिलैक्स रहे, रिलैक्स फ्री होकर के जीवन में अब आगे बढ़ने की।
सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज़ करा है, देख लेते हैं अप्रैल महीने में आपकी कौन सी मनोकामना पूरी होने वाली है, क्या कह रहे हैं Tarot card, यूनिवर्स की तरफ से क्या संकेत है और आखिर आपके साथ क्या होने वाला है। तो सारी बातों को समझेंगे दोस्तों। बहुत ही खास और महत्वपूर्ण वीडियो है, बहुत ही स्पेशल वीडियो है जो आपके लिए स्पेशली बनाई गई है, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर अप्रैल महीने में आपकी बहुत सारी इच्छाएं पूरी होने वाली हैं। जैसे कि बेबी से रिलेटेड, गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड या इनकम सोर्स से रिलेटेड काफ़ी ऐसी कुछ इच्छाएं हैं जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग पड़ी हुई थी, जिनकी वजह से आप काफ़ी स्ट्रगल कर रहे थे, परेशान हो रहे थे, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे थे। तो ये सारी इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली है। तो बिल्कुल भी आप रिलैक्स रहें, खुश रहें, जीवन में हमेशा आनंद करें और सबका अच्छा सोचें। हो रहा है आपकी ज़िंदगी में, Tarot कार्ड्स आपके लिए क्या कह रहे हैं, क्या कुछ लिखा है और क्या कुछ होने वाला है, तो सारी बातों को बहुत ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे भी। प्लीज़ बहुत ध्यान से वीडियो को सुनिएगा, समझिएगा और ध्यान से देखिएगा। करंट में आपसे यही कहना चाहते हैं कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, ईश्वर की पूरी पूरी कृपा आपके ऊपर है। बस आपको इस कृपा को बनाए रखने के लिए हमेशा खुश रहना होगा, हमेशा आनंद करना होगा और हमेशा ईश्वर का सही मार्गदर्शन लेना होगा।
सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी दोस्तों कि काम संबंधी बहुत बड़ी जिम्मेदारी आपकी पूरी होने वाली है और नए काम की ओर आप ध्यान देने वाले हैं। अभी आप खुद को भावनात्मक बातों से दूर रखें। जब तक तैयारी पूरी नहीं होती तब तक बड़ी नई योजनाओं को शुरू करने से बचें। स्टॉक मार्केट से संबंधित बातों में फ़ायदा हो सकता है, रिस्क बिल्कुल भी ना लें, इस बात का भी ध्यान रखें।
रिस्क थोड़ा दिक्कत दे सकता है। विचारों में स्पष्टता और एकाग्रता बढ़ने से समस्याओं को सुलझाने के लिए प्रयत्न किए जाएंगे। परिवार संबंधी जिम्मेदारियों को नज़रअंदाज बिल्कुल भी ना करें। परिवार में किसी व्यक्ति की सेहत से संबंधित दिक्कत होगी जो आपके लिए चिंता का कारण बनेगी। यात्रा संबंधित बनाई गई योजना के कारण जीवन में कई बदलाव भी नजर आएंगे। महत्वपूर्ण दस्तावेज या मूल्यवान वस्तुओं को संभाल कर रखने की आपको जरूरत है। चोरी होने की संभावनाएं हैं। करीबी व्यक्ति आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो लोगों पर तुरंत विश्वास ना करें। अपनी गलती के कारण बड़ी समस्या उत्पन्न होती हुई नजर आ रही है। हड़बड़ी ना करें, समस्याओं को दूर करने की क्षमता आप में है। लोगों की आलोचनाओं को नज़रअंदाज करते हुए केवल काम पर ध्यान रखें। अपनी तुलना अन्य लोगों के साथ करके आप खुद के लिए परेशानी बढ़ा रहे हैं। जिन लोगों को प्रगति प्राप्त हो रही है उन लोगों ने किस प्रकार से काम किया है, इस बात पर भी ध्यान दें। आप केवल विचार करते हैं, जब मेहनत करने का वक्त आता है तो आप लक्ष्य से भटक जाते हैं और ये गलती सुधारने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जब तक कार्य पूरा नहीं होता तब तक प्रयत्न रोकना नहीं है, इस बात को ध्यान में रखें। आपको मेहनत के अनुसार प्रगति मिलेगी, लेकिन आपकी अपेक्षाएं बड़ी होने की वजह से सफलता प्राप्त करने में आपको थोड़ा सा समय लग रहा है। आर्थिक पक्ष मजबूत बनाने के लिए नए स्रोत आपको प्राप्त होंगे। लालच से आपको बचना होगा। मेटल से संबंधित काम करने वाले व्यापारियों को बड़ा ऑर्डर भी मिल सकता है। परिवार और व्यक्तिगत जीवन पर अधिक ध्यान दें। काम संबंधी कुछ बातें नज़रअंदाज होगी। यदि आप किसी व्यक्ति के साथ पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं तो निर्णय लेने से पहले एक दूसरे के साथ चर्चा करें। अचानक से किसी व्यक्ति के साथ करीब महसूस होने लगेगा। इस व्यक्ति के लिए जो भावना आपको महसूस हो रही है उन्हें ठीक से समझकर फिर जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करें। देखिए, वरिष्ठ लोगों के मार्गदर्शन में हर काम शांतिपूर्ण ढंग से आप करेंगे। बाकी समय बहुत अच्छा है तो बिल्कुल टेंशन ना लें, रिलैक्स रहें और लाइफ में एंजॉय करने की कोशिश करें। देखिए, सही समय पर सही निर्णय लें। ज़्यादा सोच विचार करेंगे तो मौके आपके हाथ से निकल भी सकते हैं। दिखावे के चक्कर में अधिक खर्च करने या कर्ज लेने से बचें। साथ ही अगर किसी से कोई वादा किया है तो अवश्य पूरा करें। संबंधियों के साथ रिश्तों में मधुरता रखने के लिए आपकी विशेष भूमिका रहेगी। बच्चों के मामलों में ज़्यादा रोका टोकी ना करें, अपने अनुभव के आधार पर कार्य करने दें और आत्मविश्वास की भावना को जागृत करें। बाकी देखिए, पति पत्नी के बीच कुछ तनाव चल रहा है तो बहुत जल्द दूर होगा। धनदायक तथा प्रतिष्ठादायक समय बना हुआ है। अपने संपर्क सूत्रों का अधिक सुदृढ़ करें, इनसे आपको बेहतरीन लाभ भी मिलेगा। समय अनुसार अपने स्वभाव में बदलाव लाएं। ओवर कॉन्फिडेंस और ईगो आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। फिजूल खर्ची से परहेज करें तथा बजट का भी ध्यान दें। कोई कार्य मनानुकूल तरीके से संपन्न होगा। राजनीतिक सामाजिक कार्यों को अधिक मजबूत करें, इनके द्वारा आपका कोई विशेष कार्य संपन्न होगा। व्यवसाय से संबंधित कोई महत्वपूर्ण कार्य करने से पहले एक बार ध्यान दें।
और इतना ध्यान रखें कि कोई बहुत बड़ी और कोई विशेष इच्छा, मनोकामना है जो हर वक्त आपने ईश्वर से मांगी है, वो अब पूरी होने वाली है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, रिलैक्स होकर के पॉजिटिव सोच के साथ जीवन में हमेशा आगे बढ़ना है। तो वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय माता दी के जयकारे लगाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, साथ ही वीडियो को शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।